वारा 19 कोशन क्या है 200 लोग्स आज टेक इन दा फुनोइंग मैंड़ ट्वेंटी लोग्स आर ट्वेंटी लोग्स इन दा बोटम बोटम में आपके टोटल ट्वेंटी लोग्स है ठीक है और उसे उपर 19 इन दा नेक्स रोग्स आपके हुंगे 19 लोग्स 19 लोग्स उसके बाद 18 इन दा नेक्स ट्वेंट इस टैप से आपने टोटल कितने 200 लोग्स को लगडी के टुकड़ों को आपने एक के उपर एक रखाए ठीक है मतलब जो आपके 200 है उसके लिए आपकी कितनी रोग्स बनेगी है यह कितनी बनेगी ठीक है एंड हाव मैनी लोग्स आर इंदा टोट जो आपकी टोट पर हो आएगी उसमें कितने लोग्स होंगे आपने जो आपकी कितनी रोग्स बनेगी और कितनी रोग्स बनेगी और कितनी रोग्स आपकी तो आपके पास एक भी क्या बनती है जैसे it is observed that that 200 logs are staked in AP that means आपके पहले 20 logs फिर उसके पाद 19 फिर 18 ऐसे चलिए की है तो from AP from AP is equal to A की वेली क्या होगी आपके पास 20 D क्या होगा आपके पास D is equal to A2 minus A1 that means D is equal to आपके पास आगया 19 minus 20 is equal to minus 1 D is equal to minus 1 और total number of logs की पास है 200 200 that means SN की वेली आपके पास है 200 200 आपके पास लोग से है A की वेली है न D की वेली है N की वेली आपको निकाल लिए N की वेली आपके पास नहीं है So SN की वेली है SM is equal to N by 2 into 2A plus N minus 1 into D SN की वेली आपके पास 200 N है वेली आपके पास 2 2 A की वेली की आपके पास 20 plus N minus 1 और D की वेली की वेली की आपके पास minus 1 N ये 2 इदर आगे मुल्टिप्याई तो ये आपके पास 400 N into 40 बाज इसकी मुल्टिप्याई करेंगे अंदर minus N से मुल्टिप्याई किये तो ये आपके मिनस N N की पलस का है और ये माइनस 1 से मुल्टिप्याई गए तो माइनस N माइनस 1 की माइनस 1 से मुल्टिप्याई गए पलस का 1 तो N is equal to 41 40 plus 1 40 minus N N के अंदर पल्टिप्याई गए 41 N minus N square और इनको इदर आगे आगे इंसाइड 0 रजेगा है आपके पास आगे ये क्वार्टिप्याई एक्वेशन पलस का हुजाई दर आगे ये हुजाई माइनस का 41 N और ये पलस 400 equal to 0 आपके पास क्वार्टिप्याई गए ये N की ठीक है क्वार्टिप्यक्वेशन के लिए मैंने आपको को सिखाया हुआ है पूली नोंगे वाले सेकिंड चैक्टर में ठीक है कैसे बनाते हैं मेटर्टर्ण स्प्रीट से इस नहीं पड़ जाता है सब का सब तो N square माइनस 41 N पलस 400 equal to 0 ठीक है मेटर्टर्ण को ऐसे स्प्रीट करना की एड और सब्टैट करें हम तो मेटर्टर्म अगर मल्टिप्लाइ करें तो फास्ट और लास्ट टर्म का मल्टिप्लीकेसन है ठीक है तो हम करेंगे मल्टिप्लाइए N square minus 25 N minus 16 N पलस 400 अगर इन दोनों की मल्टिप्लाइए तो हमारा आएगा 400 अगर इन दोनों को add करेंगे तो minus का 41 N N कोमन लेजिया इस दो टरंग में से आपने N को कोमन लिया तो N minus 25 यहां से लिए आपने minus 16 कोमन तो यहां लेगा N minus 25 is equal to 0 आपके पास N minus 16 और दूसरा क्या है N minus 25 is equal to 0 ठीक है N की value आपको दो value मिलें यहां से N minus 16 equal to 0 और दूसरी क्या है N minus 25 equal to 0 N की value आपको यहां से 16 मिल गई और N की value मिल गया यहां से 25 तो आपके पास है 200 logs और arrange गरने हैं उसको A की तरीका और arrange गरने का 2 N की value कैसे बढ़ सकती है तो हम put करके रहेते हैं value A N पर रहेते हैं A N let N is equal to 60 तो हमने रहादे A N की value last one how many logs in the top of the root तो A N is equal to A plus N minus 1 into D 5 logs A 16 की value आपके पास आगी 5 कि last वारी rows में हमारे पास होंगे 5 logs जो last की उपर की rows होगी उसमें 5 logs तो अब हम देखते हैं कि N की value अगर हम 15 रखें सीखिए 25 let N is equal to 25 तो A 25 is equal to A plus N minus 1 इंतू इंतू दी एक यह आपके पास 20 plus N 25 minus 1 इंतू माइनस 1 तो यह आज़रा आपका 20 plus 24 into minus 1 तो 20 minus 24 that means आपके आगे minus के 4 logs और यह कभी possible नहीं है आपका कि logs आपके minus में चले जाएगे हर quantity हमारी positive में होती है और logs minus में कैसे रख सकते हैं यह आप इसलिए consider नहीं करेगे 25 को हमारे total रोज यह रोज किती बढ़े हैं हमारी रोज हमारी बनेगी 16 तो लिख दो आप n is equal to 25 is not possible because a 25 is equal to minus 4 so n is equal to 16 is possible because a 16 is equal to आपकी a 16 की बढ़ आपकी a 16 की बढ़ आपकी 5 ठीक है एंड इन जो यह पूछ है how many logs are in the top of the row in top of rows logs are कितने होंगे आपके 5 एन की value आपको पता लगी है आपकी n की value होगे 16 16 कुझिटर करेंगे क्योंकि n की 1 25 यह लोग की value आ रही है माइनस में और 16 में रखे हमारी positive value हमें साब positive value को consider करते हैं और n की value हमें हमारी top of the row मतलब जो टोप में बढ़ेगी हमारी लोग उसमें कितने लोग से हमारी लोग से होंगे 5 यह था कोश्चन आपका 19th कोश्चन exercise 5.3 का